कुरोना काल के बाद राजिस्थान में इस बार इद का त्योहार हर शुलास के साथ मना गया बता दें कि कुरोना और अन्य कारणों के चलते पिछले दो साल से इद के इस खास मौके पर नमाज की साम हुई का अनुमती नहीं थी दो साल तक मुस्लिम समाज ने घरों में रहकर इद की नमाज अधा की लेकिन इस बार करोना का संक्रमन कम होने के कारण सभी ने एक साथ नमाज अधा की कोटा में भी सब ही लोगों ने मिल जूर कर नमाजादा की और अल्ला से देश में अमन चैन बनाए रखने की दुआ की कुर्बानी अगर जिन्दगी में नहीं होती है तो इनसान अपने एम को अपने मकसद को नहीं पा सकता अपने मकसद को पाने के लिए आजमी को कुछ ना कुछ पुर्बानी देने पड़ती है आज कोटा के अंदर आप देखें हजारों लाखों बच्चे जो है पुर्बानी दे कर आते हैं अपने वतन की पुर्बानी अपने माबाप की अपने आराम की हर चीज़ के पुर्बानी तो उसको जो है अपनी वफ्त की अपने मौल की अपने जान की खरबानी देनी पड़ती है विबराहीम ऑले से लिए ईसलाम ने जो एक नमूना पेष किया खरबानी का के जब उनसे कहा गया की हरे एक इनसान के बसका काम नहीं था ये एक नभी कही काम था कि वो जब खुदा ने उनसे अपने बेटे की कुर्बानी मांगी तो वो उसके लिए भी तैयार हो गए खुदा को कोई बेटे की कुर्बानी लेना मकसूद नहीं था तो दुनिया को ये दिखाना था कि जब आपको काम्याब होना है तो आपको जिन्दगी के अंदर काम्याबी देनी है जो है कुर्बानी देनी है कि तुम्हें कामियादी होने के लिए जो है हरड़ चीज़ का कुर्बान करने के लिए तैयार रहना चाहिए यह सरोच कुर्बानी का त्योहार है त्याग का त्योहार है अल्ला के नामबर कुर्बानी करने की जजवा है कुर्बानी को निये की बकरे की करने या कुछ है एक बावना है एक एमोशन है जो अपने पालनहार है जो आपको पैदा करके पालने वाले जो पुदा पाक है अल्ल इसको चीज को उस भावना को दिखाता है कि आप में कितनी जजवा हैं इनषानियत की रास्ते में क्या कुछ पुर्बान कर सकते हैं इंति का इत्रीन साल है और पूरा आवाम को हमारी प्रदेश में और देश में सब के लिए दुआ है सब की जिन्दगी में कुछ गाली हो और सब अच्छी तरह से अपनी जीवन आपस ही बाईचार है के साथ में सभी गुजा रहे और वो फ्याग को उस पुर्बानी को ये त्योहार गया दिला वहीं बीकनेर में एक अनूठी मिसाल पेश करते हुए अखल भारतिय जनवादी महला समीति के उल से इद्गा के बाहर नमाज अता करने के बाद राष्ट एकताव भाईचारे का संदेश देने के लिए राष्ट धवज फेराय गया और राष्ट गान कर एकताव भाईचार के संदेश के साथ अहिंसा यात्रा का अगाज किया गया बीकनेर में पहली बार हुए इस आयुजन के जरिये सरधर्म संभाव काइम करने के अपील की गई शहर काजी मुश्ताक एहमद ने दोजारोहन करने के बाद कहा कि बीकनेर की गंगा जामनी संस्कृती देश के लिए में शाल है इसे काइम रखना है करेंगे नफरत को बरदाश्ट नहीं करेंगे और इस देश को हम किसी भी सूरत में बटने नहीं देंगे समिधान के हिसाब से देश चलेगा किसी भी दूसरी सोच के साथ ये देश नहीं चलेगा हमने यहाँ पर जनवादी महिला समीती की तरफ से एकता और भाईचारा प् नाय रखने की दुआएं की गई पंचाब के से टीवी के लिए कोटा से योगेंदर महावर के साथ बीकानेर से आनन्द चारे की रिपोर्ट